प्रूप प्रूप स्वागत है आप सबका यूट्यूब के नंबर वन फार्मेसी चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए लर्निंग फार्मेसी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस्ट फार्मेसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो ये सब्सक्राइब करने के चैनल को और फिली आपको ये बेल आइकन होगा उस पे क्लिक करना होगा ताकि जो भी हम वीडियो डाले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल पाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का सेशन आज के सीडियो में कवर करेंगे फार्मसेटिक्स दैप्ट जिसमें कौन-कौन से टोपिक्स कवर करेंगे तो देखे देख लेंगे preparation of suspension और evaluation of suspension तो देखे preparation of suspension में सबसे पहला step क्या होता है अधिश इस suspension नरप्रिकेशन बाए grinding in the mortar to a smooth paste with the vehicle containing the wetting agent तो दिखें सब से बिले क्या था है पैसल मॉटर लिया जाता है उसमें इन-soluble ingredient जो है उनको ग्राइड कियाता है किस की साथ ऐसे वहिकल के साथ जिसमें वैटिंग एजंट प्रसेंट है यह वहिकल कंटेंग वेटिंग एजंट है और इन मॉटर में इन-soluble material है इन दोनों को ग्राइंड किया जाता है आपस में एक स्मूथ पेस्ट बनाया जाता है step 2 में क्या किया जाता है all the soluble ingredients are dissolved in same portion of vehicle and added to a smooth paste to step 1 to get a slurry फिर देखें यही जितना portion of vehicle हमने इस step में लिया तो step 1 में उतना ही portion of vehicle लिया जाता है और उसमें जो soluble ingredients होते हैं उसको इसमें dissolve किया आता है इसमें क्या होता है कि insoluble ingredients होता है तो यह dissolve तो होंगे नहीं vehicle में तो that is why क्या किया था कि vehicle को इसके साथ इसके साथ grind किया आता है अच्छे से but इसमें क्या किया था कि soluble ingredients जो है उनको dissolve किया आता है vehicle में and then यह जो portion होता है इसको देरे देरे इसमें डाला जाता है देखिए step 1 में जो हमारा paste तयार हुए smooth paste उसमें add किया जाता है to get a slurry slurry obtain करने के लिए step 3 में क्या किया जाता है the slurry is transformed to a graduated cylinder फिरी जो slurry form हुई है उसको transfer किया जाता है graduated cylinder में the mortar is rinsed with successful portion of vehicle so देखिए थोड़ा सा जब इसको transfer किया जाएगा graduated cylinder में तो थोड़ा portion of जो यह slurry है वो इसमें रह सकता है that is why यह mortar जो है इसको भी rinse कर दिया जाता है successive portion of vehicle के साथ graduated cylinder में step 4 होता है step 4 में क्या किया जाता है decide कियाता है whether the solids are basically step 4 में decide किया जाता है कि किस type का suspension मनाना है suspended in structured vehicle की solid जो है उनको suspend करना है structured vehicle में यह इस तरह जो suspension है वो flocculated बनाना है यह flocculated and then suspended करना है solid particles को यह decide किया था step 4 में पर दिखिए क्या कियाता है add a vehicle containing suspending agent or flocculating agent पर दिखिए type of किस तरह का solid का nature होगा उस flocculated होगा flocculated and suspended होगा इस आप से क्या किया जाता है कि वहिकल में suspending agent या flocculating agent जो है उसको add किया आता है एक some portion of vehicle में and then जो slurry प्रिपेर हुई थी previously हमने देखा था graduated cylinder में जो हमने transfer की थी पैसल मॉटर से तो उस slurry में इस vehicle containing suspending agent or flocculating agent को add कर दिया जाता है देखिए तो मतलब है कि यह जो है final suspension जो है वो बन रहा है step 5 में क्या कहता है कि make up the dispersion to a final volume फिर देखिए इसी dispersion को final volume तक इसका volume make up कर दिया जाता है and thus the suspension is prepared देखिए इस तरह से प्रिपेर किया आता है suspension और फिर देखिए evaluation और suspension देखिए बहुत ही important है exam point of view से तो देखिए four methods होते हैं जिससे evaluation किया आता है suspension का sedimentation method, rheological method, electrokinetic method and micromeretic method सो देखिए सब के बारे में देखते हैं हम detail में सबसे पहले आता है evaluation में sedimentation method सो देखिए इसमें भी two parameter होते हैं जो कि study किया आता है determine करने के लिए sedimentation sediment क्या होते हैं जो suspended particle होते हैं suspension में वो settle down होने लगते हैं bottom of the container में इसी process को कहा जाता है sedimentation तो two parameter कौन से होते हैं देखिए sedimentation volume and degree of flocculation तो यह क्या होते हैं next slide पर देखते हैं अपनी सबसे पहले होता है sedimentation volume क्या होता है देखिए इसमें क्या किया था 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 इस तरह के evaluation में किस तरह से process की जाती है the suspension formulation means 50 ml of suspension जो formulation जिसका evaluation किया जा रहा है उसको pour किया था separately 100 ml measuring cylinders में देखिए इस तरह के 100 ml measuring cylinder होते है उसमें पोर किया था है 50 ml देखिए यह 100 ml cylinder नहीं है आपको example के तरह पे समझा जा रहा है कि 100 ml measuring cylinder में 50 ml suspension की formulation जो है उसको pour किया जाता है and then sedimentation volume read किया जाता है देखिए after 1 day, 2, 3 and 7 days and thereafter at weekly interval for 12 weeks तो देखिए सबसे पहले दिन, फिर दूसरे दिन, फिर तिसरे दिन, फिर 7 फिर दिन और फिर weekly intervals पे हर week इसको measure किया आता है sedimentation volume को for 12 weeks तक देखिए यह किया जाता है इस तरह से फिर क्या होता है देखिए triplicate results were obtained for each formulation तो जो भी formulation use की जा रही है उसके triplicate means उसके 3 copies जो है, 3 results जो है वो obtained के आता है each formulation की फिर देखिए sedimentation volume calculate के आता है according to the equation, क्या equation होती है f is equal to v u by v o हम कह सकते है जिसमें क्या है देखिए where f क्या है sedimentation volume है जो calculate क्या जा रहा है v u क्या है ultimate height of the sediment है and v o क्या है initial height of the total suspension है तो मालेजे देखिए, यह total suspension जो है वो present है, initial height है यह total suspension की यहां तक suspension है तो v o यह हो जाएगा और v u क्या होगा देखिए ultimate height of the sediment तो मालेजे sediment जो है यहां पर देखिए sediment हुआ है solid particle तो v u क्या होगा, इसकी height होगी and v o क्या होगी, यह initial height of the total suspension है वो होगा, इससे हमारा calculate हो जाएगा sedimentation volume अगरी second होता है degree of flocculation क्या होता है देखिए आपको अच्छे से समझाते है it is a ratio of sedimentation volume of the flocculated suspension देखिए यहां पर जो हमने previously देखा था f sedimentation volume of the flocculated suspension to the sedimentation volume of d flocculated suspension देखिए sedimentation volume of d flocculated suspension को इस f इस तरह के science से denote किया आता है तो degree of flocculation is equal to f by f and f by f आप कह सकते है sleeping 8 कह सकते है इसको इस science से इसको denote किया आता है अगर हम इस form में देखिए तो देखिए b is equal to v u by v of flocculated upon v u by v of d flocculated suspension so देखिए तब minimum value of b is 1 तो यह minimum value of degree of flocculation 1 होती है when flocculated suspension sedimentation volume is equal to the sedimentation value of defloculated suspension जब इन दोनों का ही जो flocculated and defloculated suspension दोनों का ही sedimentation volume equal होता है तो तो यह degree of flocculation का degree of flocculation is equal to 1 होता है देखिए क्या difference होता है flocculated and defloculated suspension में जब इनको यह है starting stage पे जब इसको रखा गया है तो दोनों का ही देखिए इस तरह से sediment में इस तरह से यह suspension दिखेंगे इन दोनों के ही super natant है वैसे क्या होता जाता है दिखिए flocculated suspension जो है उनमें कहते कि sediment जो है वो form होने लगे है पार्टिकल जो है वो settle down होने लगे है इसमें भी देखे पार्टिकल जो है और टाइम बीतने के साथ साथ देखे क्या होता है यह पार्टिकल जो है यह पूरी तरह से settled down हो चुके है deflocculated suspension में क्या होता है कि इस तरह के एक तरह का hard cake form कर देते हैं पार्टिकल अगर उनको बहुत लंबी समय तरह के आता है तो यह आपको दिखाया गया है देखे इस फिगर में नो देखे second method आता है rheological method बहुत ही important होता है यह क्या होता है देखे it provide information about the setting behavior तो setting behavior क्या होता है जो suspended particle होते है उनकी information देता है rheological method brookfield viscometer is used to study viscosity of the suspension तो देखे यह ब्रुक field viscometer होता है जिसका यूज किया आता है viscosity find out करने के लिए क्या किस तरह से होता है देखे it is mounted on the helipath stand and using t-bar spindle तो देखे यह अगर आप इसके different parts देखे यहाँ पर यह cylinder होता है फिर यह disc present होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं disc और disc देखे यह कहां mount होता है इस तरह के T-bar पर mount होता है और फिर क्या होता है यह spiral adapter होता है जिसकी spiral adapter होता है जिसके तरह यह movement के अरवाय जाते है इस T-bar की अलग रख different parts होते है इसके T-bar spindle is made to descend slowly into the suspension तो देखे यह T-bar stand जो है इसको देरे यहाँ पर suspension फिल किया जाता है और यह T-bar spindle जो है इसको देरे देरे slowly slowly down लाय जाता है suspension में and देखे the dial reading on the viscometer is then measured फिर यहाँ पर यह देखे dial reading जो है वो measure कि जाती है measure of the resistant of the spindle meets at various level देखे किस तरह से यह जो resistant को सामना करना पड़ रहा है spindle को मिस कितनी रुकावट इसको आ रही है अपने movement में downward movement में उसको measure किया आता है इस तरह कि देखे यह dial होता है इस पे उसको measure किया आता है resistant को measure किया आता है because कितन viscous कितनी viscosity है suspension की आपके सकते है उसके हिसाब से इसकी reading जो है वो record कि जाती है इस तरह के या इस तरह के देखे instrument में dial reading ली जाती है और फिर देखे क्या किया जाता है this technique also indicate at which level of suspension the structure is greater owing to the particle acclomeration so देखे इस technique से और सो पता लगाया जाता है indicate कि कौन से level of suspension means जो आपने देखा है जो टी बार जो है वो नीचे नीचे आता रहता है suspension में तो इससे पता चाले लगा जाता है कि किस level of suspension में structure जो है वो greater है means particle जो है suspended particle वो आपस में agglomerate हो गए है आपस में एकटा हो गए है वो भी पता लगा जाता है इस method से the dial reading is plotted against the number of turns in the spindle so dial reading आप कह सकते हैं because dial reading में viscosity को measure कि किया जा रहा है तो viscosity को plot किया आता है अगी से number of turns in the spindle यहां पर देखे दिखाये गए है shear rate की form में उसको जब इसमें graph calculate plot किया था तो क्या होता है the better suspension show the lesser rate of increase of dial reading with the spindle turn so देखे इसमें confuse नहीं होना है आपको dial reading का मतलब है क्योंकि हम उस instrument से viscosity measure कर रहे हैं तो viscosity is to viscosity versus shear rate में plot किया तो better suspension कौन सा होगा जो lesser lesser rate of increase in dial rating दिखाये का with the spindle turn that is the curve is horizontal for the longer period of time तो देखे कर जो है इस तरह का अगर होगा horizontal for the longer period of time तो वो suspension better होगा क्योंकि जैसे जैसे आप उपर जाते जाए जैसे viscosity बढ़ते जा रहे है वैसे आप देख रहे हैं तो इस तरह का suspension जो है वो अच्छा नह प्रती जा रही है वो stable नहीं होता है इस तरह का suspension देखे जहां पर curve जो है वो horizontal है तो उस तरह का suspension को better suspension माना जाता है तो थर्ड आता है evaluation में electro kinetic method इसमें क्या किता है कि measurement of zeta potential देखे इसमें zeta potential को measure किया आता है using micro a micro electrophoresis apparatus and zeta plus तो देखे 2 apparatus होते है it shows the stability of the dispersed system इसमें क्या calculate किया disperse system की वो find out कियाता है इसमें two apparatus होते हैं देखे माइक्टो इलेक्टो फोरेस इस तरह का apparatus होता है यहां पर इलेक्टो प्रेजन होता है यहां पर very dilute suspension को डाला जाता है उसमें यह capillary होती है यहां पर microscope present होता है तो यह होता है and then second होता है zeta plus apparatus जो है उसको बहुत जादे यू होते देखे zeta potential is a key indicator of the stability of the collider dispersion तो एक तरह का key indicator होता है कि जो dispersion है हम क्या सकते है suspension है वो stable है या नहीं उसका indicator होता है क्या होते देखे आप magnitude of zeta potential indicate the degree of electrostatic repulsion between the adjacent similarly charged particle in the dispersion in the dispersion तो zeta potential जो है आपके सकते हैं कि वो आप वो indicate करता है कि कितना degree of electrostatic repulsion between the adjacent and similarly charged particle का dispersion में means जो particles है वो एक दूसर को कितना repel कर रहे हैं वो जितना repel करेंगे उतना ही अच्छा suspension होगा क्योंकि अगर वो attract करेंगे तो क्या होगा particle जो हो अगलूमरेट हो जाएंगे और इस तरह का suspension required नहीं होता यह unstable suspension होता है तो यहीं indicate करता है zeta potential के कितना degree of electrostatic repulsion ह between particles यह अब यह point आपको ध्यान से सुनना है for molecule and particle that are small enough तो जो molecule and particle small होते है उनका high zeta potential होता है high zeta potential होने का मतलब क्या है they will confer stability मतलब जो particle small होंगे high zeta potential होगा तो suspension जो हो dispersion will resist aggregation means जो उसमें suspended particle है वो aggregation होने को resist करेंगे वो aggregate नहीं होंगे तो इस तरह का suspension जो है वो stable माना जाएगा वहीं देखें अगर आप दूसरी तरह देखें अगर zeta potential जो है वो small है means low zeta potential अगर तो attractive force जो है वो exceed करेगा repulsion को means attractive force जादा होगा particles की बीच में and the dispersion में break और flocculate dispersion जो है वो flocculate हो जाएगा means वो aggregate हो जाएगे आपस में particle तो इस तरह का suspension है वो unstable माना जाएगा so that is why collide with high zeta potential तो देखें यहाँ यह zeta potential stability behavior बताया गया है तो ऐसे collide जिन में high zeta potential होता है no matter वो positive हो या negative हो high zeta potential वाले collide जो है वो electro electrically stabilized होते हैं while the collides with low zeta potential देखें यहाँ आप देखें low zeta potential they tend to coagulate और flocculate तो देखें अगर आप graph में देखें तो आप यह limit भी याद कर लेजाएगा 0 to 5 rapid coagulation करेंगे 10 to 30 incipient stable होंगे वो 30 to 40 जो है वो moderately stable होंगे 40 to 60 plus minus zeta potential good stability होगी and above 61 is excellent stability अब देखें अब देखें लेते हैं zeta potential measurement zeta potential को measure कैसे किया आता है तो the zeta potential of formulation suspension was determined using zeta plus देखें zeta plus यह apparatus होता है जिससे most of the time जिससे यह zeta potential जो है वो determined किया आता है approximately 1 ml of suspension was transferred into the plastic covet using a pipit and diluted with the distilled water तो देखें यहां पर यह plastic covet होता है इसमें approximately 1 ml of suspension जिसको evaluation करना है उसको transfer किया आता है और इसको dilute किया आता है distilled water से the brook heaven zeta potential software was used for the measurement तो देखें इस तरह का यह एक तरह का software होता है जिसको use किया आता है zeta potential measurement के लिए the parameter set to the temperature देखें temperature set किया आता है 250 degree celsius पे and refractive index 1.3 ते set किया आता है zeta potential of the formulation was determined on day 0 day 0 means day 0 का क्या मतलब है जब sampling हमने की है जब sample डाला है तब उस sample का zeta potential देखते है then उसके बाद after 7 day, 14 day, 21th day and at last 28th day पे zeta potential मेजर किया आता है इस software में तो देखें फिर आता है at last micromeratic method तो the stability of suspension depends on the particle size of the disperse phase तो देखें यह किस phenomena पे based होता है कि particle size क्या है disperse phase का उस पे depend करती है stability of suspension, micromeratic method के अनुसार the size of the particle in the suspension may grow and eventually lead to the formation of lumps and caking तो इसके अनुसार क्या है देखें पार्टिकल जो है suspension में वो आपस में agglomerate होके वो grow हो सकते है and eventually वो suspension को unstable बनाते है lumps and cracking, lumps and kicking हो जाती है suspension में so any change in particle size with reference to time will provide useful information regarding the stability of suspension तो with reference of time जो भी particle change हो रहे है suspension में अगर हम उसको study करें तो उसे हमें पता चल सकता है कि stability of suspension किस तरह की है a change in particle size distribution and crystal habit may be studied by microscopic and counter-counter method तो देखें दो method होते हैं जिसके थूँ ये change in particle size जो है वो study किया आता है a microscopic method and counter-counter method तो दोनों ही method देखते हैं हम अपनी आने वाले slide में so देखें कौन-कौन से दोनों method है सबसे पहले counter-counter method इस तरह का apparatus यूज किया आता है an instrument that measure the particle size distribution so इस instrument के थूँ particle size distribution को measure किया आता है from the change in electrical conductivity as the particle flow through the small opening so इसमें देखें इस तरह का counter-counter method में इस तरह से particle size distribution को measure किया आता है एक small opening के थूँ suspension जो है उसको pass किया जाता है and then measurement की जाती है then second होता है microscopic determination देखें इस तरह का microscopic determination होता है जिसमें sample is taken on the slide and examined under microscope sample को लिया जाता है slide पे उसको under the microscope determined किया जाता है so I hope आपको evaluation part समझ आए होगा suspension का अगर आपके मन में कोई भी सवाल है कोई भी doubt है तो आप नीचे दिये वे comment box में हमें पूच सकते हैं so thank you for watching this video so thanks for watching next video we cover करेंगे pharmaceutics chapter 19.4 stability of suspension container labeling and storage conditions so friends अगर आपको ये वीडियो चलेगे तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजे अपने friends के साथ like कीजे वीडियो को अगर आप इस चैनल पे पहली बार है तो please चैनल को सब्सक्राइब कीजे वीडियो के नीचे लेट करका subscribe बटन दिया होगा उस पे क्लिक करके आप चैनल को subscribe कर सकते हैं अगर आपको कोई भी सवाल है तो नीचे देवे comment box में अब हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं ये कुछ हमारे related videos के link हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं दोस्तों learning pharmacy पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मिलते हैं अगले वीडियो में